नमस्ते दोस्तों, आप सबको स्वागत है आपके अपने चैनल fantasyduniya में। ये वीडियो होने वाला है पाकिस्तान वनडे कप का फाइनल जो खेला जाएगा सेंट्रल पंजाब वर्सेस खैबर पख्तूनख्वा के बीच। गाइस हम लोग इस वीडियो में दोनों ही टीम के बारे में डिस्कस करेंगे करेंगे head to head match and last match में फखर जमान खेला नहीं था, उनका निकल के प्रॉब्लम थे, बट इस मैच में खेल सकता है। तो क्या क्या पॉसिबल चेंजेस होंगे हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। बिग फाइनल होगा तो पूरा वीडियो आप अंत तक देखो। मैं एकदम शॉर्ट रखूंगा वीडियो, बट जो इंपॉर्टेंट बात है वो जरूर बोलना है, तो इसलिए पूरा देखना। अगर आप चैनल में नहीं हो तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो। आपको इस चैनल में बीबीएल के कवरेज मिलेंगे। मैंने ऑलरेडी टीएनपीएल का वीडियो अपलोड कर दिया एंड सॉरी कहाँ गया टीएनपीएल मैंने बोल दिया, सैयद मुश्ताक अली टी ट्वेंटी का मैंने वीडियो अपलोड कर दिया। आपको अबू धाबी टी टेन के कवरेज भी मिलेंगे मिलेंगे फ्यूचर के जो सीरीजेस होंगे, तो आप जरूर से चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड हमारे टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन हो जाना। आफ्टर टॉस आपको फाइनल इन्फॉर्मेशन एंड टीम वगैरह इधर मिलने वाला है एंड गाइस फ्यूचर के स्केड्यूल भी आपको इधर ही मिलेगा, तो आप जरूर से ज्वाइन हो जाना। इसके लिए आप सिंपली टेलीग्राम पे जाकर सर्च कर सकते हो fantasyduniya ये नेम, और डायरेक्ट लिंक मैं कमेंट सेक्शन में ऐड कर दूंगा। लिंक कभी कभार काम नहीं करता है, पिन क्या हुआ रहेगा सबसे ऊपर कमेंट सेक्शन का। गाइस लिंक काम नहीं करता है तो आप सर्च करके ज्वाइन हो जाना, बट इंपॉर्टेंट है fantasyduniya लोगो एंड सब्सक्राइबर देख के सही जगह पे ज्वाइन होना फ्री टीम के लिए। वेन्यू कराची में खेला जाएगा, एवरेज को 320 के करीब। गाइस यहाँ पे ना जो भी टीम टॉस जीतता है ना, आइडियली वो चेस करना पसंद करता है, खास करके खैबर पख्तूनख्वा बहुत अच्छा चेस करता है। लास्ट मैच गाइस इन्होंने 300 प्लस चेस करके आ रहा था, सेमीफाइनल में बहुत कंफर्टेबली चेस कर लिया था, ऑलमोस्ट कंफर्टेबली चेस कर लिया था, अच्छे खेल के आ रहे हैं गाइस। एंड इसमें भी I think Khyber Pakhtunkhwa chase करने का पसंद करेंगे, बट सेंट्रल पंजाब जो अपना लास्ट मैच खेला था उन्होंने डिफेंड किया था, अच्छा खासा टोटल डिफेंड कर लिया था। खैबर से देखो साहिबजादा फरहान, अगर फर्स्ट इनिंग्स इनका मतलब चेजिंग होता है ओवरऑल अगर देखते तो सेकंड इनिंग्स में साहिबजादा फरहान का रिकॉर्ड बहुत अच्छा है, नौ इनिंग्स में तीन सौ चौरासी रन है इनका। ये जो सेकेंड इलेवन pakistan cup था पचास ओवर के मैचेस कुछ ही दिन आगे कंप्लीट हुआ, उसमें Sahibzada Farhan second highest run getter थे, एक सौ बत्तीस छः जीरो तैंतीस बीस दो, अच्छा खासा इनका औसत है। मुसादिक अहमद इनका आठ मैच में दो सौ पचपन है। रिसेंट मैचेस लास्ट मैच में सिक्सटी टू एज अ ओपनर, उसमें फखर जमान खेला नहीं था, नीगल इशू था, आ, बोला था मैंने आपको शायद आ, जो <coughs> सॉरी फाइनल टीम है और बोल सकते हो प्लेइंग इलेवन है, मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा टेलीग्राम चैनल, तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन हो जाना। मोस्ट प्रोबेबली मैं प्रोवाइड कर दूंगा, नाइन्टी परसेंट चांसेस है। बारह सैंतीस जीरो पंद्रह है मुसादिक अहमद का स्कोर। अमीर अजमत पाँच मैच पाँच इनिंग्स चौवन रन, इफ्तिकार अहमद आठ मैच आठ इनिंग्स तीन सौ पच्चीस रन है। And right arm off spin आप इनको बॉलिंग करते हुए दिखोगे। इनका अगर रिसेंट रिकॉर्ड देखोगे इफ्तिकार का, एक विकेट उन्नीस, बीस विकेट बीस रन जीरो विकेट, छिहत्तर पे चार विकेट चार एक विकेट, अच्छे खासे ऑलराउंडर है गाइस। एंड सबसे इंपॉर्टेंट बात, ये टू डाउन बैटिंग कर रहा है। देखो अमीर अजमत इस मैच में खेला था फ़खर की जगह, फ़खर नहीं खेलेगा तो I think अमीर अजमत अर्थ निकल जाएगा एंड फ़खर इसमें आ जाएंगे guys. As a one down खेलने वाले हैं मोस्ट प्रोबेबली मुसादिक अहमद और फ़खर जमान, और शायद मुसादिक अहमद कोई एक वन डाउन एंड कोई एक ओपन खेलेगा। एंड मोस्ट प्रोबेबली मुझे लगता है फ़खर जमान फाइनल में जरूर खेलेंगे। आदिल अमीन का थ्री सेवन एट रन है नौ इनिंग्स में, पच्चीस एक सौ इक्कीस इक्यावन थर्टी नाइन बारह नाइन्टी थ्री, अच्छा खासा इनका भी औसत है। अच्छा खासा गाइस एम हरीश जो इंक्लूड हुआ है टीम में, अब तक इनका सात एक सौ बीस चौवन बीस टू एट्टी नाइन रन है आठ इनिंग्स। अब समझो बात ध्यान से, आदिल अमीन आपका मस्ट पिक है, एम हरीश को आप कब ट्राई कर सकते हो? अगर फर्स्ट इनिंग्स बैटिंग होगा ना तभी ट्राई करो, सेकंड इनिंग्स में मुझे नहीं लगता कि आपको चाहिए एम हरीश, बिकॉज इनके टॉप ऑर्डर इतने ज़्यादा सशक्त है गाइस यहाँ पे पांचों प्लेयर कि डोंट थिंक कि uh, ये इतना नीचे तक बैटिंग में uh, कुछ दमखम लगेगा रन। एंड खलीद उस्मान, इनको भी आई थिंक आप अगर फर्स्ट इनिंग्स बैटिंग होगा तभी ट्राई करना एम हारिस एंड खलीद उस्मान को, बिकॉज 344 रन है इनका 11 इनिंग्स में, बट केवल चार ही विकेट है, चौहत्तर ओवर डाल दो है, बहुत खास बॉलिंग में है नहीं। लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स आप इनको बॉलिंग करते हुए दिखोगे, एक विकेट पाँच run, zero wicket thirty, zero wicket, fifty six, एक विकेट। बैटिंग से मोस्ट ऑफ द रन है। एंड गाइस अगर आप देखोगे चेजिंग जब जब हुआ, देखो यहाँ पे चेजिंग हुआ फाइव रन एक wicket, zero wicket zero run, but अगर फर्स्ट इनिंग्स बैटिंग थर्टी एंड फिफ्टी सिक्स ज़्यादा इंपैक्ट है अगर फर्स्ट इनिंग्स बैटिंग होगा खलीद उस्मान का, ठीक है। मोहम्मद वसीम ट्राई कर सकते हो जीएल में, बट मेरे हिसाब से इतने बेहतर प्लेयर है आगे कि आप इनको मत ट्राई करो। एंड गाइस स्पेशलिस्ट बॉलर्स आप मिनिमम रखो बिकॉज ज़्यादातर रन बनेंगे, ऐसा मेरा मानना है गाइस। आसिफ अफरीदी जिनका 11 मैच में 20 विकेट है, अच्छे खासे परफॉर्मेंस दे रहे हैं गाइस कंटिन्यूसली, दो विकेट दो विकेट तीन विकेट एक विकेट तीन विकेट, अच्छा खासा परफॉर्मेंस है विद बॉल। एंड गाइस ये एज अ स्पेशलिस्ट बॉलर खेलेंगे अपनी टीम में, तो ये चीज़ आप हमेशा याद रखो, ये ऑलराउंडर नहीं है, ये प्योर बॉलर के रूप से खेलेंगे आपके टीम में। चाहो तो ले सकते हो। देखो तीन बॉलर आपको लेना है <coughs> तो आई थिंक तीन बॉलर में से आपको इमरान को लेना आप थोड़ा मतलब सही नहीं होगा, लेफ्ट आर्म मीडियम करेंगे और शायद लेफ्ट आर्म फर्स्ट करेंगे, शायद ये कल खेले भी ना, इनका परफॉर्मेंस बहुत गंदा है। इमरान खान को आप जरूर लेना, मोहम्मद इमरान नहीं, इमरान खान को जरूर लेना, ठीक है। इमरान खान जिनका पाँच मैच में नौ विकेट है इकतालीस ओवर में। एंड ये कुछ प्लेयर लास्ट में नहीं खेला था, मैं बता दे रहा हूँ। फखर जमान लास्ट मैच खेले नहीं थे, ये अगर रिटर्न करते हैं मैं आपको बता दूंगा टेलीग्राम पे, तो टेलीग्राम जरूर से आप ज्वाइन हो जाना, मोस्ट प्रोबेबली मैं बता दूंगा, इतना मुझे मालूम है, तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन हो जाना। अगर आप लोग चैनल में न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड वीडियो पसंद आए तो लाइक भी कर देना। फखर नौ इनिंग्स में तीन सौ बारह रन है, दस, नाइन्टी टू, पच्चीस, इकतीस, बयालीस है। इरफानुल्लाह शाह अच्छे खासे विकेट टेकर है, अगर आते हैं तो ट्राई कर सकते हो। अरशद इकबाल चार मैच में सात विकेट, ये भी बंदा लास्ट मैच में खेला नहीं, तो ये तीनों मैच बंदा लास्ट मैच में खेला नहीं, बट यहाँ से तीनों आपके लिए आप इस मैच पे शायद रिटर्न होते हुए दिखोगे। किसकी किसकी जगह, अमर आजिम जो वन डाउन खेला था, अम, अमीर अजमत, इनका जगह मोस्ट प्रोबेबली फ़खर आएंगे। एंड इरफानुल्लाह और अरशद इकबाल से कोई एक आई थिंक इमरान, मोहम्मद इमरान के जगह आने वाले, ऐसा मेरा मानना है, ठीक है। अब आता हूँ मैं सेंट्रल पंजाब की तरफ। इनसे देखो तायब तहीर ना हाईएस्ट रन गेटर है, 599 रन है, 60, 93, 11, 42, 53, 60 एंड 47, बहुत अच्छा रन है, बट इनका हेड टू हेड रिकॉर्ड बहुत गंदा है, मैं आपको दिखाऊंगा बाद में, अब ध्यान से सुनते जाना। रिजवान हुसैन 403 रन है, बहुत हाई स्ट्राइक रेट से बैटिंग करते हैं, बट थोड़े हिट एंड मिस टाइप के प्लेयर है। एंड देखो और इनिंग्स में अच्छे खेलते हैं, आई मीन देखो यहाँ पे पंद्रह अच्छा, सतहत्तर, सॉरी पंद्रह कम, सतहत्तर अच्छा खेला, फिर गंदा खेला, फिर अच्छा खेला, फिर गंदा, फिर अच्छा, तो ये ऑड इनिंग्स में अच्छे खेलते हैं। इस इनिंग्स में चांसेस कम है कि अच्छे खेलने के अगर आप ऑड इनिंग्स के ऊपर ऊपर जाते हो, बट इनका हेड टू हेड रिकॉर्ड बहुत अच्छा है। मोहम्मद अखलाक, अखलाक छः इनिंग्स में 197 रन है। Guys Mohammad Akhlaq highest run getter भी थे, जो recent T two second eleven ODI हुआ था, वहाँ पे ये सेकंड हाईएस्ट रन गेटर थे and first highest run getter था, ये फर्स्ट हाईएस्ट रन गेटर थे and Sahibzada Farhan second highest run getter था।
राजा अली दर, इनको एज अ बॉलर मत लेना, एज अ ऑलराउंडर मत लेना, एज अ बैट्समैन लो, बट ऑलराउंडर सेक्शन में है, जिनका आठ में सात इनिंग्स में दो सौ सतहत्तर रन है, पचपन ओवर में सात विकेट है। Recent matches thirty seven, zero wicket but इकहत्तर रन, पचास रन जीरो विकेट, थर्टी एक wicket, left arm orthodox bowling करेंगे। बट ये बैटिंग कर रहे हैं गाइस, बहुत इंटरेस्टिंग सा टू डाउन, तो एक इंपॉर्टेंट जगह पे ये बैटिंग कर रहा है, खास करके ओडीआई में सबसे इंपॉर्टेंट होता है टू डाउन बैट्समैन मेरे हिसाब से, one down and two down. Saad Naseem, इनका 11 मैच 11 इनिंग्स में 430 रन है। कासिम इकराम 11 इनिंग्स में 412 रन है, दोनों अच्छे खासे फॉर्म में है गाइस। एंड जफर गौहर गाइस, ये आपको बैटिंग बॉलिंग दोनों से पॉइंट देंगे, स्पेशली इनको आप कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हो जब ये बॉलिंग बैटिंग फर्स्ट करेगा। रीजन देखो इनका 53 एक विकेट, दो विकेट अट्ठाईस, तीन विकेट चौबीस, अड़तालीस, जीरो विकेट। खास करके अगर देखते हो जो के एच पी है इनके पास बहुत अच्छे बैट्समैन है, तो शायद जफर गौहर को ऐसा बैट्स बॉलर ये खेल लेंगे, बट जफर गौहर जफर गौहर कुछ रन बैटिंग से कर सकते हैं। उस्मान कादिर सिक्सटीन विकेट है सात मैच में, बट के एच पी में बता रहा हूँ बहुत अच्छा बैटिंग लाइनअप है, तो उस्मान कादिर को विकेट कम मिल सकता है और ना भी मिल सकता है। uh, इनका बैटिंग से ज़्यादा योगदान नहीं है, बट बॉलिंग से बहुत ज़्यादा योगदान है। सोहेबल्ला आई डोंट थिंक आपको लेना पड़ेगा कि zero one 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 wicket and K H P का बैटिंग देखोगे तो बहुत ही तगड़ा हुआ है। <coughs> Sorry, Mohammad Ali right arm medium पाँच मैच में सात विकेट है, लास्ट मैच में तीन विकेट, फिर दो विकेट, फिर एक विकेट, फिर एक विकेट। अहमद बशीर एक विकेट टेकर ऑप्शन है, आप जरूर ट्राई कर सकते हो। दस मैच में इनका सिक्सटीन विकेट है, दो विकेट, दो विकेट, जीरो, दो विकेट, जीरो एंड दो विकेट, बट इनका भी हेड टू हेड रिकॉर्ड ज़्यादा खास है नहीं। अब आता हूँ मैं हेड टू हेड रिकॉर्ड में गाइस, जो खेला गया था इसी साल 328 खैबर पख्तूनख्वा ने किया, सेंट्रल पंजाब 259 तक पहुँच पाया था, बिकॉज 300 के ऊपर चेस करना बहुत मुश्किल है। फ़खर जमान 92, इफ्तिकार छिहत्तर चार विकेट, आदिल अमीन का 51, इमरान खान का दो विकेट था, आसिफ अफरीदी का तीन विकेट था। इधर से गाइस आर हुसैन, रिजवान हुसैन का 46, कासिम 67 टू विकेट, राजा अली दर का 50, जफर गौहर का तीन विकेट, मोहम्मद अली, उस्मान कादिर का एक विकेट। इंटरेस्टिंग सा बात गाइस, तैयब ताहिर है नहीं, बिकॉज तैयब ताहिर का शायद इसमें तीन रन का योगदान था। फिर सेंट्रल पंजाब एंड खैबर पख्तूनख्वा, जहाँ पे सेंट्रल पंजाब का 305 खैबर ने चेस कर लिया था, 48 यहाँ पे फिर से रिजवान हुसैन आ चुके हैं। मोहम्मद अखलाक 117, साद नसीम 101, दो विकेट कासिम अकरम, मोहम्मद मुसादिक अहमद का 103, फ़खर का यहाँ पे 70, खलीद उस्मान का 35। देखो खलीद उस्मान का बॉलिंग से कुछ योगदान नहीं है, सिर्फ बैटिंग से है। अरशद इकबाल का गाइस दो विकेट है, इमरान खान एंड आसिफ अफरीदी का फिर से गाइस एक एक विकेट। तो कुछ प्लेयर रोटेट हो रहे हैं, जैसे कि आसिफ अफरीदी, इमरान खान, फ़खर जमान एक बहुत इंपॉर्टेंट की प्लेयर है, अगर फाइनल में खेलते हैं तो आप जरूर as a captain vice captain इनको जा इनके साथ जा सकते हो। एनालिसिस में क्या निकल के आता है सबसे important, chasing might be easy but above 350 will be definitely tough. जो शायद खैबर पख्तूनख्वा एबव 350 बना ले तब सेंट्रल पंजाब के लिए डिफिकल्ट होगा। खैबर पख्तूनख्वा गाइस बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त बैटिंग लाइनअप है एंड सेंट्रल पंजाब मेरे हिसाब से बहुत बैलेंस्ड है, बैटिंग बॉलिंग दोनों देखोगे तो खास करके जफर गौहर एंड उस्मान कादिर के आने के बाद अच्छा खासा दिख रहा है मुझे central Punjab. Asif Afridi important as a bowler, not as a batsman, but Raza Ali Dar as a batsman important है, not as a bowler. Khyber Pakhtunkhwa guys batting is better, so take less bowler from Central Punjab, ये चीज़ याद रखना। साहिबजादा फरहान बेस्ट when chasing, तो अगर चेजिंग करता है तभी रखो, सेकंड इनिंग फर्स्ट इनिंग्स में इनको आप ड्रॉप भी कर सकते हो बिकॉज दूसरे भी प्लेयर्स है आपके लिए। Fakhar have some good some niggles, he may come back in final, ऐसा बिकॉज इन्होंने कमेंट्री में जब टॉस के टाइम में इनका कैप्टन बताया था कि इनके पास कुछ निगल इशूज़ है, तो शायद ये कम बैक हो जाएगा बिकॉज निगल इशू ज़्यादा रहते नहीं है एंड बट एक ही दिन का गैप मिला तो शायद ना भी आ सकते। Khalid Usman first innings more useful, can slog and take wicket for lower order batsman, ठीक है। तो फर्स्ट इनिंग्स में अगर इनका बॉलिंग हो, बैटिंग होता है तब खालिद उस्मान को लो, वरना मत लो। सेफ कैप्टन फ़खर जमान अगर बैटिंग फर्स्ट सेकंड दोनों में ट्राई कर सकते हो, इनका हेड टू हेड रिकॉर्ड भी अच्छा है। साहिबजादा फरहान सिर्फ चेजिंग में ट्राई करना, फर्स्ट इनिंग्स में रिस्क हो जाएगा। Saad Nasim bat first only, batting first करेगा तभी साद नसीम लो, चेजिंग में मत कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करना है इनको। जफर गोहर को कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करना होगा तो बैटिंग फर्स्ट में ही ट्राई करो। आदिल अमीन बहुत अच्छा पंत है, दोनों ऑप्शन में ट्राई कर सकते हो, स्पेशली बैटिंग फर्स्ट में जरूर ट्राई कर सकते हो। इफ्तिकार अहमद सेफेस्ट है मेरे हिसाब से दोनों सिचुएशन में, फ़खर जमान एंड इफ्तिकार अहमद बहुत ज़्यादा सेफ लग रहे हैं मुझे फिलहाल। रिजवान हुसैन गुड रिकॉर्ड्स, बहुत ज़बरदस्त रिकॉर्ड है, तो इनको भी आप ट्राई कर सकते हो। हेड टू हेड रिकॉर्ड अच्छा है बट बहुत हाई स्ट्राइक रेट से बैटिंग करते हैं तो विकेट भी लूज़ कर सकते हैं। तैयब ताहिर का फॉर्म बहुत अच्छा है बट इन ये अब तक खैबर पख्तूनख्वा के अगेंस्ट अच्छा खेला नहीं, बट हो सकता है बिग फाइनल में बड़ा सा शतक आप इनसे देखो तैयब ताहिर, जो इनका जिनका साल ये कंप्लीटली बहुत ही ज़्यादा बेहतर रहा and I think most best batsman भी है इस सीरीज़ का। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा, पसंद आया होगा तो प्लीज़ यार लाइक कर दो। अगर आप लोग चैनल में नहीं हो तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करके टेलीग्राम चैनल ज्वाइन हो जाना आफ्टर टॉस इन्फॉर्मेशन के लिए। फिलहाल मेरा कैप्टन फ़खर, वाइस कैप्टन मैंने कासिम को रखा, सॉरी मैं माफ़ करना मुझे इफ्तिकार रखना था वाइस कैप्टन। और शायद देखो फर्स्ट इनिंग्स अगर बैटिंग हुआ तो मैं शायद फ़खर को कैप्टन रख के इफ्तिकार को वाइस सॉरी इफ्तिकार को कैप्टन रखूँगा एंड फ़खर को वाइस कैप्टन रखूँगा। अगर बॉलिंग हुआ तो अगर फ़खर लोग का बैटिंग हुआ, मतलब फ़खर जमान का टीम का बैटिंग हुआ, इनका बैटिंग हुआ, तब शायद मैं इफ्तिकार को कैप्टन रख दूँ फर्स्ट इनिंग्स में एंड वाइस कैप्टन रख दूँ फ़खर जमान को। तो ये डिपेंड करेगा टॉस के ऊपर। अगर फ़खर नहीं खेला तो इनको तो मुझे हटाना है एंड साहिबजादा फरहान चेजिंग में मैं मेरी टीम में आ जाएंगे, किसी की भी जगह आप ड्रॉप करके साहिबजादा फरहान को जरूर चेजिंग में लो। उस्मान कादिर को मैंने लिया, मैंने लिया ज़फ़र गौहर एंड मैंने लिया इमरान खान। तो बॉलिंग तो ये एकदम परफेक्ट लग रहा है, चेजिंग के टाइम में इन दोनों के जगह किसी एक को ड्रॉप कर सकते हो। देखो रिसेंट फॉर्म साद नसीम का बहुत खास है नहीं, बट बहुत इंपॉर्टेंट पिक है, कैप्टनसी कर रहे हैं, अच्छे खासे प्लेयर है, बट बॉलिंग से ज़्यादा परफॉर्मेंस देंगे नहीं। कासिम अकरम आपको बॉलिंग से भी कुछ ओवर्स करते हुए दिखेंगे, तो कासिम अकरम मेरे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है साद नसीम के साथ, बट साहिबजादा फरहान वेल चेसिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो उनको जरूर आप अपनी टीम में, जीएल की टीम में एटलीस्ट जरूर ट्राई करना। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा, पसंद आया होगा तो लाइक करके टेलीग्राम चैनल जरूर से ज्वाइन हो जाओ। Thank you guys.